iPhone यूज़ कर रहे हो तो आपको iPhone की ऐसी ट्रिक्स बताऊंगा जो आप यूज़ तो करते होंगे, लेकिन कुछ बंदे ऐसे होते हैं जो सोचते हैं कि हमारे फ़ोन में ये भी होना चाहिए और ये भी होना चाहिए, लेकिन वो उस ट्रिक्स को यूज़ नहीं करना कर पाते। तो बताता हूँ आपको। देखिए कुछ बंदे ऐसे होते हैं जो चाहते हैं कि जैसे हमारी लॉक स्क्रीन है वो हमारी क्लियर है, यहाँ पे सिर्फ आपको टाइम शो कर रहा है। तो यहाँ पे कुछ बंदे ऐसे होते हैं जी कि जैसे हमारी लॉक स्क्रीन है तो हमारी जो होम स्क्रीन है यहाँ पे देखिए आपको ऐप्स आपको शो करती है, लेकिन आपकी जो आपने वॉलपेपर यहाँ पे यूज़ किया हुआ है वो आपका ऐप्स आपका कवर कर लेती है और आपका जो होम स्क्रीन पे वॉलपेपर है वो आपका ब्लर हो जाता है पीछे की साइड में, यानी आपका वो आपको प्रॉपर नहीं शो होता। तो मैं आपको जैसे आपकी लॉक स्क्रीन यहाँ पे शो करती है बिल्कुल साफ़, तो वैसे ही मैं आपको आपकी होम स्क्रीन भी आपको बिल्कुल साफ़ करके दिखा देता हूँ। तो कैसे करोगे, तो उसके लिए देखिए सबसे पहले तो आपने ये यहाँ पे देखोगे कि आपको यहाँ पे सर्च का ऑप्शन दिखता है आपको, तो यहाँ से आपने सिंपली आपने इस पर लॉन्ग प्रेस कर लेना है और यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपने देखिए आपको यहाँ पे टिक का निशान दिख रहा होगा, तो आपने इसे अनटिक कर देना और यहाँ से डन कर देना है। अब देखिए यहाँ पे सिर्फ आपका एक पेज रह चुका है और यहाँ पे आपकी साइड में आपकी लाइब्रेरी आ चुकी है, यानी आपके जो तीन पेज थे वो यहाँ से हाइड हो चुके हैं। अब आपने करना क्या, आपका वॉलपेपर अब भी आपका पीछे की साइड में शो कर रहा है। तो अब आपने करना क्या, आपने एक एक एप्लीकेशन को यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करना है एक एप्लीकेशन पे, और यहाँ से इनको सभी एप्लीकेशन को आपने एक, एक ही एप्लीकेशन में आपने यूज़ डाल देना है। देखिए जैसे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, और यहाँ से आपने एक ही एप्लीकेशन में इन सभी एप्लीकेशन को आपने एक ही फोल्डर में आपने डाल लेना है। अब देखिए अब आपने नीचे की साइड में आपको एप्लीकेशन शो कर रही होंगी, तो आपने सिंपली यहाँ से इसे लॉन्ग प्रेस करना है और इसे ऊपर लेकर आना है, और यहाँ से आपने इस एप्लीकेशन को भी आपने इसी फोल्डर में आपने डाल देना है। अब देखिए आपने यहाँ से इसे उठाना है और यहाँ से नीचे की साइड में से इन एप्लीकेशन के पास आपने रख देना और यहाँ सिंपली डन पे कर देना क्लिक। अब देखिए जो आपकी होम स्क्रीन है वो आपकी बिल्कुल क्लियर हो चुकी है। यहाँ पे सिर्फ आपको आपकी लाइब्रेरी आपको शो कर रही है, और यहाँ पे देखिए आपकी जैसे लॉक स्क्रीन आपको शो कर दी है आपकी बिल्कुल साफ, यहाँ पे आपकी होम स्क्रीन भी आपकी बिल्कुल यहाँ पे साफ कर रही है। आपके यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन आपकी फ़ोटो को कवर यहाँ पे नहीं कर रही है। ये थी आपकी फर्स्ट ट्रिक। ऐसी और ट्रिक्स के लिए बने रहो वीडियो में, बताता हूँ क्योंकि वीडियो बड़े मज़ेदार होने वाली है। अगर iPhone यूज़र हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।
तो देखिए दूसरी ट्रिक हमारी ये है, जब आप अपना कैलकुलेटर ओपन करते हो तो यहाँ पे आप कोई भी नंबर डायल करते हो तो यहाँ पे आपको कट का ऑप्शन नहीं मिलता। अगर आप कोई गलत नंबर यहाँ पे एडिट कर देते हो तो आप सिंपली यहाँ से लेफ़्ट राइट करके या आप यहाँ पे कट करते हो। यहाँ से अगर आप सी पे क्लिक करोगे तो आपका जो पूरा नंबर है आपने टाइप किया है वो आपका पूरा नंबर डिलीट कर देगा। लेकिन आपने स्वाइप लेफ़्ट या राइट कर देना तो आपका एक एक नंबर, आपका एक एक डिजिट आपका कट होता चलेगा जाएगा। और अब देखिए यही आपके अगर आप फ़ोन में अपना नंबर कोई डायल करते हो यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे भी आपको कोई भी आपको कट का ऑप्शन मिलता है। अगर आप कोई भी डिजिट यहाँ पे गलत एंटर कर देते हो तो देखिए यहाँ पे तो आपको सिंपली यहाँ पे एक्स पे करके ही आपको कट करना पड़ेगा। फिर आप स्वाइप लेफ़्ट या राइट क्लिक करके आप यहाँ से क्लिक यानी अपने डिजिट को कट कर सकते हो। अब देखिए यहाँ पे आपको पीछे की साइड में आपको जो मेरी डायलिंग डायलर ऐप है वो आपको यहाँ पे बिल्कुल डार्क मोड में आपको शो कर रही है। तो मैंने यहाँ पे कैसे किया है, यानी आपको पता ही होगा कि आपको डार्क मोड आप कैसे लगाते हो। तो आप जैसे कंट्रोल सेंटर ओपन करते हो तो यहाँ पे देखिए आपको डार्क मोड का ऑप्शन मिलता है। लेकिन अब आप अपने डार्क मोड को आप शेड्यूल भी लगा सकते हो। कैसे लगा सकते हो तो देखिए उसके लिए आपने अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है और यहाँ से आप डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में आओगे तो यहाँ पे देखिए आप डार्क पे आओगे, यहाँ पे देखिए तो आपने ऑटोमेटिक का आपको ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ पे डार्क ऑप्शन पे आना है और यहाँ से आप डार्क मोड आप सेट कर सकते हो कि देखिए जैसे आपको यहाँ पे बारह बजकर सैंतीस मिनट आपको शो कर रहा है, तो यहाँ पे सिंपली आप बारह बजकर आप यहाँ पे कोई भी टाइम सेट करोगे तो देखिए जैसे मैं यहाँ पे बारह बजकर अड़तीस मिनट और ए एम कर देता हूँ क्योंकि अभी रात हो रही है। तो यहाँ पे जैसे ही मैं बारह अड़तीस करता हूँ तो यहाँ पे देखिए जो मेरा फ़ोन है यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे डार्क मोड पे चला गया हुआ है, यानी बारह बजकर अड़तीस मिनट पर। तो आप इस तरह आप अपने डार्क मोड को आप शेड्यूल लगा सकते हो कि आपका जो फ़ोन है वो किस टाइम आपका डार्क मोड में आएगा, या आप सुबह या शाम को आप जिस टाइम अपना कस्टमाइज कर सकते हो या शेड्यूल लगा सकते हो कि किस टाइम आप अपने फ़ोन को डार्क मोड में करना चाहते हो। तो देखिए अब आपकी एक ट्रिक मैं आपको ये दिखाता हूँ। देखिए जैसे आपको यहाँ पे मैं फ़ोटोज़ ओपन कर लेता हूँ।
तो यहाँ पे देखिए आपको एक आपको देखिए यहाँ पे नंबर के नीचे आपको यहाँ पे अंडरलाइन आपको शो कर रही होगी। अब पूछ बोलोगे आपके क्या है, तो भाई ये भी एक आपकी iPhone का ही फीचर है। तो यहाँ पे देखिए दूसरी मैं स्क्रीनशॉट लगाता हूँ तो यहाँ पे देखिए यहाँ से अंडरलाइन आपकी जो है वो यहाँ से नंबर के नीचे से हाइड हो चुकी है। तो आप इसे कैसे अनेबल करोगे, तो उसके लिए भी आपने सेटिंग में ही आना है और जैसे ही आप यहाँ पे आओगे तो यहाँ पे आपने एक्सेसिबिलिटी पे आ जाना है और यहाँ से डिस्प्ले एंड टेक्स्ट साइज इस पर आ जाना है और यहाँ से आपने आपकी जो बटन शेप है आपने से ऑफ कर देना है। अब जब भी आप अपना यहाँ पे नंबर कोई भी नंबर ऑन करोगे या कोई भी डायलर ऐप, तो आपके जो अंडरलाइन वहाँ पे शो कर रही है वो आपकी वहाँ से हाइड हो जाएगी। अब देखिए यहाँ पे आपको जो मेरे आपको यहाँ पे शो कर रही है, यहाँ पे जो इसकी लैंग्वेज आपको शो कर रही है वो आपको बोल्ड यहाँ पे लैंग्वेज शो कर रही है, यानी आपको जो आपको यहाँ पे शो कर रहा है, जैसे देखिए यहाँ साउंड एंड हैप्टिक्स है या फोकस है, तो आपको यहाँ पे एक बोल्ड टेक्स्ट की आपको फील आ रही होगी। तो यहाँ पे देखिए जैसे हम डिस इस पर एक्सेसिबिलिटी पे आते हैं और यहाँ से डिस्प्ले एंड टेक्स्ट साइज और यहाँ से बोल्ड टेक्स्ट को ऑफ कर देते हो। अब देखिए जो आपके टेक्स्ट है वो किस साइड में आपके यहाँ पे हो चुकी है। और देखिए आप अगर आप अपने iPhone में यहाँ पे देखिए आप अपनी एप्लीकेशन के कलर को आप चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पे अपने सेटिंग में ही आना है और यहाँ से आपने डिस्प्ले एंड टेक्स्ट साइज और यहाँ पे देखिए अब नीचे की साइड में आपको मिलेगा कलर फिल्टर, तो आपने इसे ऑन कर लेना है और यहाँ से आप रेड ग्रीन कुछ भी ग्रीन रेड फिल्टर या ब्लू येलो आप कोई भी कर सकते हो। और यहाँ पे देखिए जो आपकी ऐप्स के कलर है वो आपको यहाँ पे चेंज होते मिलेंगे। देखिए जैसे आपका फ़ोन लॉक होता है यहाँ पे तो आपके जो कंट्रोल सेंटर है उसे कोई भी यहाँ पे एक्सेस कर सकता है, तो और वो आपका कुछ भी आपका ब्लूटूथ आपका इंटरनेट आपके फ़ोन को स्विच ऑफ भी यहाँ पे कर सकता है। लेकिन आपने आपने करना क्या है, आपने अपने फ़ोन की सेटिंग में आना है और यहाँ से आपने अपने फेस आईडी एंड पासकोड पर आना है। फिर आप देखोगे कि आपकी जो सेटिंग में आपके फेस आईडी का आपको ऑप्शन ही यहाँ पे शो कर रहा है। तो देखिए मैंने यहाँ पे जो आपकी फेस आईडी है वही मैंने यहाँ से हाइड की हुई है। कैसे हाइड की हुई है तो देखिए यहाँ पे जैसे आपको देखिए यहाँ पे आपको इस एरिया में आपको यहाँ पे आपको फेस आईडी एंड पासवर्ड का आपको ऑप्शन मिलता है। तो मैंने यहाँ से हाइड की हुई है कैसे, तो यहाँ से स्क्रीन टाइम इस पर आओ और यहाँ से आप कंटेंट एंड प्राइवेसी इस पर और यहाँ से नीचे साइड में आओगे तो यहाँ पे देखिए पासकोड चेंजेस, तो मैंने यहाँ पे डोंट अलाउ किया हुआ है। तो अब आपने यहाँ पे screen and screen password enter करना और यहाँ से अलाउ कर देना। अब देखिए जो आपका फेस आईडी का यहाँ पे ऑप्शन था वो अब आपको ऑटोमेटिक यहाँ पे शो कर देगा। ये देखिए फेस आईडी एंड पासकोड। अब आपने फेस आईडी एंड पासकोड पे आना है, यहाँ पे पासकोड एंटर करना है और यहाँ से नीचे की साइड में आना है और यहाँ पे देखिए आपकी जो आपके टॉगल ऑन है कंट्रोल सेंटर और नोटिफिकेशन सेंटर, तो आपने इन्हें ऑफ कर देना है। और अब आपने यहीं पे सेटिंग में आके स्क्रीन टाइम में आना है और यहाँ से आपने कंटेंट एंड प्राइवेसी पे और यहाँ नीचे की साइड में आओगे और यहाँ से पासकोड एंटर करके आपने इसे डोंट अलो कर देना है। अब आपका जो फेस आईडी और पासकोड का ऑप्शन है वो यहाँ से देखिए हाइड हो जाएगा। ये देखिए, ये देखिए इस तरह आप अपने फेस, फेस आईडी को हाइड भी कर सकते हो अपनी सेटिंग में से। ऐसे ही कमाल के ट्रिक्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अब देखिए यहाँ पे आपको एक और ट्रिक्स बताता हूँ मैं आपको। यहाँ पे आप कंट्रो-, कंट्रोल सेंटर अपना ऑन करोगे तो यहाँ पे देखिए आपको आपका जो मोबाइल डाटा है यहीं से ऑन ऑफ हो जाता है। देखिए आपको दिख रहा होगा। तो अब देखिए हम इसे ही अब डिसेबल कर देंगे इस बटन को। कैसे करेंगे, तो यहाँ पे देखिए आपने सेटिंग में ही आना है और यहाँ से अपने स्क्रीन टाइम पे आना है और यहाँ से आप कंटेंट एंड प्राइवेसी पे और यहाँ से नीचे की साइड में आओगे तो यहाँ पे देखिए आपको सेलुलर डाटा चेंजेस, तो इस पर आना है, यहाँ से पासकोड एंटर करना है और यहाँ पे आपने डोंट अलाउ कर देना है। अब देखिए जैसे आप अपना कंट्रोल सेंटर ओपन करोगे यहाँ पे देखिए अभी आपका यहाँ पे क्लिकेबल है, तो यहाँ पे देखिए अभी जो आपका मोबाइल डाटा का ऑप्शन है वो देखिए यहाँ पे ब्लर हो चुका है, यहाँ पे आपका क्लिकेबल ये नहीं रहेगा। देखिए यहाँ पे आप लॉन्ग प्रेस करोगे तो यहाँ पे देखिए आपका जो क्लिकेबल है यानी आपका डाटा है वो यहाँ पे ऑन का ऑन ही रहेगा। इसी तरह आप अगर आप अपना ऑफ करके आप इस सेटिंग को ऑन करते हो तो यहाँ पे देखिए जो आपका मोबाइल डाटा है वो आपका ऑफ ही रहेगा, तो उसे कोई भी यहाँ पे ऑन नहीं कर सकता। देखिए यहाँ पे ये देखिए अब यहाँ पे ऑन ऑफ आपका जो डाटा है वो यहाँ पे हो रहा है। इस सेटिंग को आप ऑफ करके भी आप कर सकते हो या फिर ऑन करके भी आप इसे डिसेबल कर सकते हो इस बटन को। ये थी iPhone की ट्रिक्स। बने रहो वीडियो में और बताता हूँ आपको मैं। देखिए यहाँ पे जब भी मैं अपनी फ़ोटोज़ यानी गैलरी को ओपन करता हूँ तो यहाँ पे देखिए जो मेरी स्क्रीन है वो यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे लॉक हो जाती है। तो आप भी इसे कैसे अनेबल कर सकते हो, यानी जिससे कि जब भी आपकी कोई फ़ोटोज़ गैलरी को ओपन करेगा तो आपका जो फ़ोन है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे लॉक हो जाएगा। तो देखिए उसके लिए आपने करना क्या है, आपने यहाँ पे शॉर्टकट क्रिएट करना है। तो आपने शॉर्टकट ओपन करना है और यहाँ से आप प्लस वाले आइकॉन इस पर आओगे और यहाँ से आपने नीचे की साइड में आओगे तो, तो देखिए यहाँ पे आपको ऐप का आपको ऑप्शन दिखेगा, तो आपने ऐप पे आना है और यहाँ से नीचे की साइड में आपने रन इमीडिएटली इस पर कर देना क्लिक और यहाँ से अपने ऐप को आपको ऑप्शन दिखेगा तो आपने चूज़ पर आना है और यहाँ से अपने फ़ोटोज़ पे कर देना है क्लिक।
यहाँ पे फ़ोटोज़ आपने सेलेक्ट कर लेनी, यहाँ से डन पे कर देने क्लिक। अब यहाँ सिंपली अपने नेक्स्ट पर आ जाना है और यहाँ से अपने लॉक द स्क्रीन करके आपने सेट कर लेना है और यहाँ से डन कर देना है आपने। देखिए जैसे मैंने यहाँ पे ये यहाँ पे शॉर्टकट यहाँ पे पहले बनाया हुआ है, तो आपने जैसे अब लॉक स्क्रीन पर करो क्लिक तो आपने सिंपली डन कर देना है। और यहाँ से जब भी आप, आप देखिए जो आप, आप अपनी फ़ोटो से आप ओपन करोगे तो यहाँ पे आपकी जो स्क्रीन है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे लॉक हो जाएगी। अब देखिए आपको यहाँ पे बैटरी में आपको परसेंटेज आपको शो कर दूँगे। तो अब आप इसमें अगर आप नया iPhone लेते तो आपको यहाँ पे बैटरी परसेंटेज आपको शो नहीं होते। तो आपने सिंपली यहाँ पे बैटरी पे आना है और यहाँ से बैटरी परसेंटेज को आपने अनेबल कर लेना है। और यहाँ पे देखिए जो आपकी बैटरी परसेंटेज है वो यहाँ पे आपको ऑन हो जाएगी, यानी आपको यहाँ पे बैटरी परसेंटेज आपको शो करने लग जाएगी। अब देखिए यहाँ पे जब आपकी लॉक स्क्रीन यहाँ पे शो कर रही है तो यहाँ पे आपने सिंपली करना क्या, आपने सिर्फ टच करना है और देखिए यहाँ पे जो आपके वॉलपेपर है वो आपके यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे चेंज हो रहे हैं। तो आप इसे कैसे करोगे, तो यहाँ पे अपने लॉक स्क्रीन पे आपने लॉन्ग प्रेस करना है और यहाँ से आपने प्लस वाला आइकॉन इस पर आ जाना है और यहाँ से फ़ोटो सफल इस पर आना है और यहाँ से देखिए आपको यहाँ पे एल्बम को ऑप्शन दिखेगा और यहाँ पे देखिए आपको सफल फ्रीक्वेंसी का ऑप्शन दिखेगा। तो आपने यहाँ पे हावरली लिखा होगा, तो आपने ऑन टैप पे करना चाहते हो, फिर ऑन लॉक पे, या फिर डेली आप वॉलपेपर का चेंज करना चाहते हो, फिर हावरली यानी घंटे बाद आप चेंज करना चाहते हो। तो मैं यहाँ पे ऑन टैप इस पर कर देता हूँ, जब भी मैं अपनी लॉक स्क्रीन पर क्लिक करूँगा तो मेरे को नया वॉलपेपर यहाँ पे मिलेगा। तो यहाँ पे यूज़ एल्बम इस पर आ जाता हूँ। देखिए यहाँ पे ऐड पे कर देता हूँ क्लिक। अब देखिए यहाँ पे जब भी मैं यहाँ पे कोई भी फ़ोटोज़ यहाँ पे देखिए यहाँ पे जैसे मैं टैप करूँगा तो यहाँ पे देखिए जो मेरा वॉलपेपर है वो यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे चेंज होता रहेगा। यहाँ पे देखिए इस तरह आप भी अपने iPhone में लॉक स्क्रीन पर अपने वॉलपेपर को ऑटो वॉलपेपर को यहाँ पे लगा सकते हो। जब भी आप टैप करोगे या फिर हॉर्ली या फिर आप लॉक स्क्रीन के ओपन करती है आपको जो यहाँ पे वॉलपेपर है वो आपका यहाँ पे चेंज हो जाएगा। देखिए यहाँ पे आपकी होम स्क्रीन पे आपकी बहुत सारी ऐप्स यहाँ पे शो करती हैं और यहाँ पे नीचे की साइड में आपको देखिए यहाँ पे आपको पेज स्वाइप का ऑप्शन मिलता है। जब भी आप पेज स्वाइप करते हो तो यहाँ पे नीचे की साइड में आपको यहाँ पे सर्च का ऑप्शन भी मिलता है। तो आप यहाँ पे सर्च करके आप कोई भी एप्लीकेशन को यहाँ पे सर्च कर सकते हो। तो अगर आपको यहाँ पे सर्च का आपका ऑप्शन नहीं आ रहा तो आप उनको आपने इसे कैसे ऑन करना है, तो उसके लिए आपने सेटिंग में आना है और यहाँ पे देखिए आपको home screen and app library का ऑप्शन दिखेगा। तो यहाँ पे देखिए सर्च का आपका जो टॉगल है ये आपका ऑफ होगा। देखिए यहाँ पे ऑफ कर दिया मैंने। यहाँ पे देखिए सिर्फ आपके यहाँ पे पेज स्वाइप अप के ही ऑप्शन आएगा, यहाँ पे आपका सर्च का ऑप्शन नहीं आएगा। तो जैसे ही मैं यहाँ पे इसे अनेबल करूँगा तो यहाँ पे देखिए जो आपका सर्च का ऑप्शन है वो यहाँ पे नीचे की साइड में आपका शो करने लग गया। और यहाँ पे साइड में आपको स्वाइप अप का भी आपको यानी पेज स्वाइप अप के भी आपको ऑप्शन यहाँ पे शो कर रहे हैं। देखिए आपने कभी भी आपने किसी का अगर आपने वाईफाई यहाँ पे कनेक्ट किया तो आप उसके उसका अगर आपने एक बार उसका अपने वाईफाई कनेक्ट कर लिया तो आपको उसके पासवर्ड द्वारा पूछने की आपको ज़रूरत नहीं है। जैसे आप वाईफाई अपना ओपन करोगे तो यहाँ पे एडिट पर आओगे और यहीं पे देखिए आपको फेस आईडी का ऑप्शन मांगेगा और यहाँ से जैसे आप फेस आईडी करोगे तो यहाँ पे देखिए आपको आप जोन जोन से हॉटस्पॉट से आप वाईफाई से आप कनेक्ट हुए हैं वो सब यहाँ पे आपको शो कर देगा। और यहाँ से आप जैसे ही किसी के आप पासवर्ड देखोगे तो यहाँ पे आई बटन मिलेगा, यहाँ पे आपको यहाँ पे देखिए आपको पासवर्ड का भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा कि उस बंदे ने कौन सा पासवर्ड यहाँ पे अपना फिल किया हुआ है। यहाँ पे आप किसी और को भी देख सकते हो। देखिए यहाँ पे यहाँ पे देखिए पासवर्ड आपको यहाँ पे शो कर देगा कि आपने कौन सा पासवर्ड यहाँ पे यूज़ किया है यानी उस बंदे ने। तो आप इन फ्यूचर में कभी भी अगर उसने पासवर्ड नहीं चेंज किया तो आप उसका पासवर्ड यहाँ से पता लगा सकते हो, या फिर ऑटोमेटिक यहाँ पे आपका जो फ़ोन है वो आपका ऑटोमेटिक यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। अगर नहीं हुआ तो आपका जो हॉटस्पॉट का पासवर्ड है वो आपको पहले से ही यहाँ पे पता है। एक देखिए यहाँ पे आपको शज़ाम की आपको एप्लीकेशन मिलती है। यहाँ पे देखिए जैसे आपको म्यूज़िक रिकॉग्नाइजेशन, यानी जब भी आपको कोई बैकग्राउंड में अगर आपका म्यूज़िक चल रहा है तो आप उसे कैसे फाइंड करते हो, यानी अगर आपको उसका नाम नहीं पता तो देखिए जैसे मैं यहाँ पे यूट्यूब ओपन कर लेता हूँ, यहाँ पे कोई भी म्यूज़िक यहाँ पे प्ले कर लेता हूँ।
फीमेल कॉन्डम और ये हमारे पास है।
यहाँ पे देखिए जैसे मैं यहाँ पे कोई म्यूज़िक अगर प्ले कर लेता हूँ तो यहाँ पे देखिए जैसे मैं ये म्यूज़िक मैंने प्ले लगा दिया तो यहाँ पे जैसे मैं शज़ाम को ऑन करूँगा तो यहाँ पे ये फाइंड करके बता देगा मेरे को कि यहाँ पे कौन सा सॉन्ग यहाँ पे प्ले हो रहा है।
तू मैंने पहले भी समझाई थी कि उसने नहीं आना, तू फिजूल बाट देखा है, इसमें क्या कमी है?
कल रात तीन मर्डर करके फरार होया है, महीने भीतर एनकाउंटर होंदा दिखा दूंगा।
ये देखिए यहाँ पे जैसे म्यूज़िक फाइंड करके बता देगा बैकग्राउंड में कौन सा म्यूज़िक यहाँ पे प्ले हो रहा है। अब देखिए आपने करना क्या है, यहाँ पे आप लॉन्ग प्रेस करोगे तो यहाँ पे आपको पूरी लिस्ट यहाँ पे शो कर देगा कि आपने अब तक कौन कौन से म्यूज़िक को आपने फाइंड किया हुआ है। यहाँ पे ये थी आपकी म्यूज़िक रिकॉग्नाइजेशन। कोई अगर नहीं, अगर आपको बैकग्राउंड में अगर कोई म्यूज़िक चल रहा है तो आपको उसका पता नहीं लग रहा है तो आप शज़ाम को प्रयोग करके आप उस गाने को फाइंड कर सकते हो कि आपको आपने कौन सा गाना बैकग्राउंड में यहाँ पे चल रहा है।
देखिए यहाँ पे आपको लॉक स्क्रीन पे आपको यहाँ पे नीचे की साइड में आपको नाम शो कर रहा है। तो आप भी अपने iPhone में अपनी लॉक स्क्रीन पर कैसे इस नाम को लगा सकते हो। तो देखिए उसके लिए आपने करना क्या है, आपने यहाँ पे अपनी सेटिंग में आना है और यहाँ से आप नीचे की साइड में आओगे तो यहाँ पे देखिए आपको फोकस का ऑप्शन दिखेगा, तो आपने फोकस पे आ जाना है और यहाँ से देखिए आपको प्लस का आइकॉन दिखेगा तो आपने इस पर आ जाना है और यहाँ से देखिए आपने कस्टम का आपको ऑप्शन दिखेगा तो आपने इस पर आ जाना है और यहाँ से आपने यहाँ पे नाम सेलेक्ट कर लेना है, जैसे आप कोई भी नाम यहाँ पे अपने लॉक स्क्रीन पर लगाना चाहते हो। तो जैसे देखिए मैं लिख देता हूँ iPhone वाले, और यहाँ से इसका कलर भी आप चेंज कर सकते हो और यहाँ पे आप इसे कोई भी आइकॉन यहाँ पे लगा सकते हो। और यहाँ से सिंपली आपने नेक्स्ट पर कर देने क्लिक और यहाँ से कस्टमाइज फोकस इस पर कर देना क्लिक। अब देखिए यहाँ पे आपको आपका जो ये फोकस है iPhone वाले, ये आपका क्रिएट हो चुका है। और यहाँ से आपने बैक आना है और यहाँ से आपने iPhone वाले इसे ऑन कर देना है। ये देखिए, अब देखिए यहाँ पे जैसे ही मैं अपने फ़ोन की स्क्रीन को लॉक करूँगा तो यहाँ पे आपको यहाँ पे देखिए iPhone वाले यहाँ पे आपको नाम शो करने लग जाएगा। इस तरह आप अपने iPhone की लॉक स्क्रीन पर कोई भी नाम यहाँ पे लगा सकते हो। अब देखिए आपको लॉक स्क्रीन पे यहीं पे आपको यहाँ पे iPhone 14 और यहाँ पे आपको बैटरी की साइन दिख रहा होगा, बैटरी पैंसठ परसेंट। तो अब आप अपने iPhone की लॉक स्क्रीन पे ही आप अपने फ़ोन का नाम और यहाँ पे बैटरी परसेंटेज कैसे लगा सकते हो। तो देखिए उसके लिए आपने लॉक स्क्रीन ही ओपन करनी है तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब देखिए यहाँ पे आपको कलर चेंज की भी आपको ऑप्शन दिखेगी, तो यहाँ पे ऐड विजिट पे आना है और यहाँ से आप नीचे साइड में आओगे तो देखिए जैसे मैंने यहाँ पे iPhone 14 लगाया हुआ है और यहाँ पे बैटरी का मैंने साइन लगाया हुआ है। तो आप यहाँ से कोई से भी आप अपना कुछ भी लगा सकते हो, जैसे थीम टिप्स या वेदर। तो यहाँ पे आप फेसबुक का आप आइकॉन भी लगा सकते हो, फिर क्लॉक लगा सकते हो, या फिर आप कैलेंडर यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो देखिए जैसे मैं यहाँ पे कैलेंडर का लगा देता हूँ और यहाँ से सिंपली कट कर देता हूँ और यहाँ पे बैटरी परसेंटेज भी मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। ये देखिए, अब देखिए यहाँ पे और यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। ये देखिए जब मैं लॉक स्क्रीन पे यहाँ पे देखिए आपको आपका जो बैटरी परसेंटेज है वो साइड में आ गया और यहाँ पे देखिए आपका जो यहाँ पे डेट है वो आपकी साइड में यहाँ पे शो करने लग गई है। देखिए आपको यहाँ पे आपकी आपकी गैलरी में आपको हिडन का आपको फ़ोटो मिलता है, यानी आप कोई भी फ़ोटोज़ यहाँ पे हाइड करते हो। जैसे मैं यहाँ पे कोई भी फ़ोटोज़ को हाइड कर देता हूँ, जैसे मैं इस पर यहाँ पे इस पर कर देता हूँ क्लिक और यहाँ से मैं इसे हाइड कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए हाइड और यहाँ से हाइड फ़ोटो। अब देखिए यहाँ पे आपको ये जो हाइड फ़ोटो है वो आपको यहाँ पे शो कर देगी, लेकिन आपका जो फेस आईडी है वो यहाँ पे मांगेगा। अब देखिए हमें इसे ही हमें हाइड कर देना है यहाँ से, यानी हिडन के फोल्डर को ही हमें हाइड कर देना है। तो उसके लिए करना क्या, हमें सेटिंग ओपन करनी है और यहाँ से हमें फ़ोटोज़ वाले ऑप्शन पे आ जाना है यहाँ पे, और यहाँ से नीचे की साइड में आओगे तो यहाँ पे देखिए शो हिडन एल्बम, आपने इसे ऑफ कर देना है, आपका जो टॉगल ऑन होगा। तो यहाँ पे देखिए जो आपका हिडन का फोल्डर है वही आपका यहाँ से हाइड हो जाएगा। ये देखिए इस तरह आप अपने हिडन फोल्डर को भी अपने गैलरी में से हाइड कर सकते हो। एक तो आप फ़ोटोज़ हाइड कर सकते हो और हाइड फ़ोटोज़ के फोल्डर को भी आप इस तरह हाइड कर सकते हो। ये थी iPhone की कुछ पंगे वाली ट्रिक्स, यानी कुछ लोग तो ट्रिक्स का यूज़ करते हैं, लेकिन कुछ होता है कि कुछ ज़्यादा से ज़्यादा ही ट्रिक्स यूज़ करना चाहते हैं लेकिन उनको पता नहीं होता। तो अगर आपके लिए भी ये ट्रिक्स अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, और iPhone यूज़र हो तो भाई दबा के शेयर करना और दबा के चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय।